हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू टेकिफाइट आज हम एक नए कोर्स की शुरुआत करने जा रहे हैं जिसका नाम है एडॉबी फोटोशॉप सीसी 2015 जैसे कि आप जानते ही होंगे कि फोटोशॉप पूरे वर्ल्ड का सबसे पावरफुल इमेज एडिटिंग सॉफ्ट्वेर है तो हम इस सॉफ्ट्वेर में बेसिक से लेकर प्रोफेशनल लेवल तक टूटोरियल्स बनाने जा रहे हैं तो चलिए हम सीखते हैं तो फ्रेंड्स आज के चैप्टर में हम सिखेंगे कि कैसे आप इंटरफेस में अपीरियंस चेंज कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं एडिट में क्लिक करेंगे प्रिफ्रेंस फिर उसके बाद इंटरफेस में जाएंगे यहां देखें आपको डिफरेंट थीम अर चलिए करेंगे तो भूर बीडरफेस कि करेंगे तो हम्ली क्लिफोल्ट प्रिफल्ट करेंगे कि देखें इस rozmकивается कहली है इसका बनौर मैंठबक है शिफ्ट प्लस f1 की को प्रेस करेंगे तो dark और shift plus f2 की को प्रेस करेंगे तो black अगर आप right click करके यहाँ पे देखे click कर रहे हैं तो यहाँ पे भी आप background के appearance को change कर सकते हैं अपने recording black, dark grey different options आपको देखने को मिलेंगे यहाँ से आप paint bucket tool को पकड़ लिए और उसके बाद जाईए hsb slider hsb का full form होता है hue saturation and brightness इसके दुरू आप अपने recording color चूज करके भी background को color कर सकते हैं तो यह भी बहुत अच्छा option है photoshop में इसके दुरू आप appearance को अपने according change कर सकते हैं देखे, मैं यह different color select कर सकता हूँ जैसे कि red मैंने यहाँ put किया तो red color हो गया select custom color आप यहाँ पे कोई भी color को pick करिए वो color वहाँ पे आ जाएगी तो इसी तरह आप appearance को change कर सकते हैं इस 2019 कर सकते हैं